एक ऐसा लेफ्ट कॉर्नर का डिफेंडर जो pro kabaddi में 100 से भी ज़्यादा मैचेस खेले हो, जिनके पास 250 से ज़्यादा टैकल पॉइंट्स हो, वो जब यहाँ पे ऑक्शन में जाए एंड किसी टीम ने इंटरेस्ट नहीं दिखाए एंड वो अनसोल्ड हो जाए, ये एक बहुत ही शॉकिंग बात है। एंड मैं भी बहुत शौक था जब पिछले ऑक्शन में sandeep dhull को किसी भी टीम ने नहीं खरीदा था, लेकिन वो यहाँ पे वापस आ चुके हैं। Telugu Titans की टीम ने साइन कर लिया है sandeep dhull को फॉर PKL Season 10, यानी कि pro kabaddi season 10 में sandeep dhull एक्शन में देखने को मिल जाएंगे। आखिर कैसे इनको साइन किया गया, क्या है पूरा स्टोरी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। लेकिन मैं आपको बता दूं, एग्जैक्ट 15 दिन पहले मैंने चौदह नवंबर को इसी पे एक वीडियो बनाया था जहां पे कुछ साइनिंग्स के र्यूमर्स आ रहे थे, जिसमें मैंने सिर्फ sandeep dhull के बारे में बात किया था कि एक दो टीम इनसे बात कर रही है, जिसमें मैंने हरियाणा स्टीलर्स का जो टीम है उसको मेंशन किया था कि हरियाणा स्टीलर्स के साथ बातें चल रही है, शायद से हरियाणा स्टीलर्स की टीम इनको साइन कर सकती है। लेकिन ठीक पंद्रह दिन बाद sandeep dhull को Telugu Titans की टीम ने साइन कर लिया। तो जो मेरा रिपोर्ट था वो यहाँ पे बिल्कुल सही गया। sandeep dhull pro kabaddi का दसवां सीजन खेलने वाले हैं। ये जो अपडेट है सबसे पहले मैंने Telegram पे शेयर कर दिया एंड ना ही सिर्फ ये एक्सक्लूसिव अपडेट्स, जो भी अपडेट्स आते हैं pro kabaddi के वो आपको सिर्फ हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो जिनको हर एक अपडेट जानना है फटाफट Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, बिकॉज अब pro kabaddi दो दिन दूर है, बहुत सारे अपडेट्स आने बाकी है। तो Telegram चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, हर एक अपडेट आपको कुछ सेकंड में ही देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं रिप्लेसमेंट के बारे में। Telugu Titans की टीम ने पोस्ट करके क्लियर कर दिया है कि उनके स्क्वाड में जो Vinay Redhu थे वो यहाँ पे इंजर्ड हो गए थे एंड इंजरी के कारण यहाँ पे वो ज़्यादा मतलब कि सीजन में अवेलेबल नहीं हो गए, जिसके कारण Telugu Titans की टीम ने इनका रिप्लेसमेंट अनाउंस किया। Vinay Redhu एक रेडर है एंड रेडर की जगह पे एक लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर को लाना मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छा मूव है Telugu Titans है, बिकॉज Telugu Titans के डिफेंस की बात की जाए तो कोई भी एक्सपीरियंस डिफेंडर नहीं है परवेज भैंसवाल को छोड़ के। एंड अगर परवेज के साथ sandeep dhull आ जाते हैं डिफेंस में एंड रेडिंग में आपके पास पवन सहरावत हो जाते, आपके पास रजनीश दलाल हो जाते, तो यहाँ पे चार एक्सपीरियंस प्लेयर हो जाएंगे, जो मुझे लगता है कि Telugu Titans की टीम जो माइनस वन में थी वो अब बराबर हो चुकी है। Telugu Titans का जो टीम है, कॉम्बिनेशन है, वो अब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हमें देखने को मिल रहा है। Vinay Redhu जो इंजर्ड हो गए, हम यही उम्मीद करते हैं कि जल्दी से वो रिकवर कर जाए एंड sandeep dhull को इन्हीं के रिप्लेसमेंट के तौर पे Telugu Titans की टीम ने साइन किया है pro kabaddi season 10 के लिए। तो यही एक बहुत ही बड़ा अपडेट था जो मैंने आपको बता दिया है एंड अच्छी बात है Telugu Titans के फैंस आप खुश हो कि नहीं कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, बिकॉज हर एक अपडेट में वीडियो बना के नहीं बता सकता हूँ, तो वो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर देने वाला हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए इतना ही। pro kabaddi season 10 में सभी टीम्स के पहले मैच के लिए क्या स्टार्टिंग सेवन रहने वाली है वो जानने के लिए आप लेफ्ट साइड पे क्लिक कीजिए एंड राइट साइड पे आपको कुछ बड़े अपडेट्स pro kabaddi के रिसेंट निकल के आए हैं वो जानने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक कीजिए। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.